हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जो कि झटपट से मिनटों में बन जाएगी। मतलब घंटों का काम नहीं मैं बताती, बिल्कुल आपको इजी सी और tasty सी रेसिपीज़ मैं लेकर आती हूँ हमेशा। तो हम ये South Indian tadka rice बनाएँगे। अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर Rice है उससे भी काम हो जाएगा, या फिर आप ताज़ा ताज़ा Rice बनाकर भी इससे ये South Indian tadka rice आप बना सकते हैं। कुछ नहीं करना है, बस हाँ कुछ चीज़ों का ध्यान देना है कि कब कौन सी चीज़ें तड़का में डाली जाएँगी। तो हम एक कढ़ाई ले लेंगे, धीमी आंच पर सारा काम करेंगे। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल आप कम खाना चाहें तो आप कम भी डाल सकते हैं। फिर हम यहाँ राई डाल देंगे। सबसे पहले आपको राई का तड़का लगाना है। जब राई चटकने लगे तब उसके बाद आपको सबसे पहले मूंगफली डाल देना है। तो मूंगफली को भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। फिर थोड़ा सा चना दाल एक छोटी चम्मच और एक छोटी चम्मच उड़द की दाल, फिर हरी और लाल मिर्च। हरी मिर्च आप पहले भी डाल सकते हैं, पर लाल मिर्च को थोड़ा सा लास्ट में डालेंगे तो जिससे उसका कलर और वो कालापन नहीं आएगा मिर्च में। फिर हम उसके बाद डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता का फ्लेवर बरकरार रहे इसलिए थोड़ा सा लास्ट में डालेंगे, क्योंकि करी पत्ता क्या होता है बहुत ज़्यादा पक जाता है तो एकदम सा बहुत उसका फ्रेगरेंस ख़त्म हो जाता है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा उसको रुक के डालेंगे। फिर हम डालेंगे हल्दी, उसे भी अच्छे से भून लेंगे, मतलब ऑयल में हल्दी का कच्चापन निकल जाए, बस इतना ही उसे भून देना है, एक मतलब तीस सेकेंड बस इतना ही। उसके बाद लेफ़्ट ओवर Rice है या फिर आप एक सीटी ये बासमती चावल होता है उसको लगा के रख सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छा चावल बनेगा। या फिर आप लेफ़्ट ओवर घर का जो यूजुअल चावल होता है उससे भी बना सकते हैं। बस इसे मिक्स करना है, आप कुछ भी नहीं करना है। अगर आप चाहें इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं, क्योंकि इसे बहुत चावल को कुरकुरा नहीं बनाना है, एकदम बढ़िया सा फ्रेगरेंस आना चाहिए। ये South Indian tadka rice है, मतलब बहुत ही फेमस है ये और बहुत अच्छा भी लगता है। मतलब बिना किन्हीं ज़्यादा मसालों के, आपको कोई गरम मसाला कोई चाट मसाला इसमें नहीं डालना है। बस आधा छोटी चम्मच नमक और एक नींबू का रस मैंने डाला है, बस इतना ही है। और हाँ, नींबू का रस ज़रूरी है, जो टेस्ट है मेन इंग्रेडिएंट वो नींबू का रस ही है। तो हम यहाँ पे दोनों चीज़ों को फिर से मिक्स कर देंगे और ये बनकर कम्प्लीटली तैयार है। तो बनाने में तो सिर्फ दो मिनट लगेगा। अगर चावल पका पकाया रखा है तो थोड़ी सी धनिया की पत्ती से गार्निश कर देंगे।
और सच में अगर आप मसालों से परहेज करते हैं तो ये राइस बहुत ही tasty लगता है। आ, मतलब मसाला राइस एक तरफ और इसका टेस्ट एक तरफ, बहुत tasty ये खाने में आ, बच्चों के लिए हेल्दी है। आप टिफ़िन में इसे दे सकते हैं आप, बहुत ही आसान है बनाने में। मतलब हम वही चीज़ें लंच के लिए पैक करते हैं जो इजी और tasty हो, जो टाइम कम लगे जिसको बनाने में। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe my YouTube channel. और फेसबुक पे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिए Ankita Home kitchen. और अगर रेसिपी कम बनाते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपसे कैसे बनी। तब तक के लिए बाय बाय।